हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के सेशन में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। यहाँ पर एनईपी नीति से जितने भी संभावित प्रश्न बन सकते हैं उनको आज हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। हो सकता है कि आपको इस वीडियो से क्वेश्चंस अपने एग्जाम में आपको देखने को मिले। तो यहाँ पर हम 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। एंड अगर आपको इसकी वीडियो देखनी है पूरा, आपको अगर इस नीति के बारे में, पॉलिसी के बारे में जानना है तो आप विजिट कर सकते हैं। मैंने वीडियो दो दिन पहले ही चैनल पर अपलोड किया है, तो मैं उसका लिंक आपको इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगी या आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा अगर आपको पूरा देखना है इस नीति के बारे में। तो आप ज़रूर चेकआउट करना, मैंने बहुत अच्छे से सारी चीज़ें क्लियर की हैं और उसके बाद आप जब क्वेश्चन करेंगे ये वाले तो आपको ज़्यादा मज़ा आएगा। ठीक है, चलिए तो शुरू करते हैं। अब हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। ओके, सबसे फर्स्ट क्वेश्चन आता है, who was the chairman of NEP 2020 drafting committee. अगर आपसे पूछा जाए कि ड्राफ्टिंग कमेटी का चेयरमैन कौन था तो यहाँ पर राइट आंसर इसका क्या बनेगा, डॉक्टर के कस्तूरी रंगन। ठीक है, इन्हीं की अध्यक्षता में एनईपी नीति की जो रिपोर्ट थी वो तैयार की गई थी। और इन्होंने क्या किया था कि एक समिति, इनकी अध्यक्षता में एक समिति को बनाया गया था। ठीक है, कब बनाया गया था, जून 2017 में। ठीक है, अगर मैं थोड़ा सा इसका डिटेल डिस्कस करूं तो जून में 2017 में इनकी अध्यक्षता में, कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता में समिति का निर्माण किया गया था और उसके बाद इन्होंने मई में जाकर के अपनी रिपोर्ट दी थी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को मंजूरी कब दी थी? अब आपको बताना है कि कब इसको अप्रूवल मिला था, इस नीति को कब मंजूरी दे दी गई थी केंद्र सरकार के द्वारा। तो इसका जो राइट आंसर बनेगा वो बनेगा ऑप्शन नंबर बी। ओके, 29 जुलाई 2020 में इसको मंजूरी दे दी गई थी। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब बनेगा। आपको एज it is ये सारे नंबर याद रखने हैं। ठीक है, एनईपी के अध्यक्ष कौन है, कस्तूरी रंगन, और इसको मंजूरी दी गई थी 29 जुलाई 2020 में। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन थर्ड कहता है, NEP 2020 डैश के विकास पर विशेष जोर देता है। एनईपी जो नीति है वो किसके विकास पे जोर देता है? दुनिया में सबसे अच्छा बुनियादी ढांचे पे, the provision to give 100 employment, the provision to give free education, या फिर the creative potential of each individual. So सही आंसर इसका जो बनेगा वो बनेगा ऑप्शन नंबर डी।
ये क्या करता है, creative potential of each individual पे फोकस करता है। एनईपी का ये जोर है कि आप क्या करेंगे, ईच एंड एवरी इंडिविजुअल के जो क्रिएटिव उसका जो पोटेंशियल है, जो उसकी क्षमता है, उसको क्या करना, विकसित करना इसका लक्ष्य है। तो डी इसका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन फोर है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। यहाँ पे पूछा गया है कि एनईपी में वर्तमान टेन प्लस टू प्रणाली को एक नई पाठ्यचर्या संरचना द्वारा प्रतिस्थापित किया जाना है, तो नई पाठ्यचर्या की संरचना क्या है? आपसे सिंपल ये पूछा गया है कि टेन प्लस टू को हटा करके अब कौन सा करिकुलर स्ट्रक्चर को लाया गया है इस नीति के अंदर, तो इसका जो सही आंसर बनेगा वो क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट आंसर बनेगा। यहाँ पे जो कोर्स है, जो टेन प्लस टू, जो पुरानी शिक्षा नीति थी 1986 में, उसमें हम टेन प्लस टू फॉलो करते थे, मतलब दसवीं तक आपने परीक्षा पास की और उसके बाद आप स्ट्रीम, कोई एक स्ट्रीम को चुनते थे, है ना, आर्ट साइंस कॉमर्स में से, तो वो आपका टेन प्लस टू होता था। लेकिन अब क्या किया गया है, इसको five plus three plus three plus four में इसको कन्वर्ट कर दिया गया है, ठीक है। सो गाइज अगर आपको ये पूरा जानना है ना तो आप मेरी वीडियो देख सकते हो, यहाँ पॉसिबल नहीं है कि मैं आपको पूरा समझाऊं, लेकिन ये समझना इंपॉर्टेंट है, तो आप वो वीडियो ज़रूर देखना, कमेंट में आपको उसका लिंक मैं दे दूंगी, ठीक है। तो must watch है ये वीडियो, ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चन आपके आ रहे हैं। चलिए आगे आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है according to the National Education Policy teacher will be able to teach lessons in mother tongue और regional language up to grade. अब देखो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके ctet में ये आया हुआ प्रश्न है, अभी जो आपके एग्जाम हो रहे हैं, कि जो आ, किस कक्षा तक एक टीचर मातृभाषा में, बच्चे की क्षेत्रीय भाषा में, उसके घर की भाषा में उसको पढ़ाएंगे। तो यहाँ राइट आंसर बनेगा ग्रेड फाइव। ओके, देखो इस नीति में साफ तौर पर यह कहा गया कि आप बच्चों को पांचवी कक्षा तक जो भी शिक्षा देंगे वो उसकी मदर टंग में होगी, उसकी मातृभाषा, उसकी क्षेत्रीय भाषा में होगी। मतलब यहाँ पर हम किसी भी भाषा का एडिशनल बर्डन बच्चे के ऊपर नहीं डालेंगे, ठीक है। तो यहाँ सी आपको याद रखना है, क्लास फिफ्थ तक कहा गया है कि आप बच्चे की भाषा में उसको शिक्षा देंगे। आगे है, किस वर्ष तक शिक्षण के लिए न्यूनतम डिग्री योग्यता चार वर्षीय एकीकृत बीएड होने जा रही है। अब देखो एक और प्रोविजन इस नीति में ये किया गया था कि हम four year integrated BEd degree को मान्यता देंगे कि अगर जो मिनिमम क्वालिफिकेशन एक व्यक्ति की होनी चाहिए वो फोर ईयर की मिनिमम डिग्री होनी चाहिए इंटीग्रेटेड। तो ये किस वर्ष तक कहा गया है, तो इसको कहा गया है 2030 तक, ठीक है। ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, डी राइट हो जाएगा कि 2030 तक ना आपके पास मिनिमम डिग्री क्या होनी चाहिए, इंटीग्रेटेड बीएड होना चाहिए। ओके, सो यहाँ पर option D will be right answer. Next question देखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय एमएचआरडी का नाम बदलकर क्या अब कर दिया गया है? इस नीति में एमएचआरडी का नेम चेंज किया गया है, उसका रीनेम क्या है वो आपको बताना है, ठीक है। ऑप्शंस है ministry of human development, ministry of education, ministry of human rights या फिर मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन कैपिटल। सो इसका राइट आंसर होगा मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। शिक्षा मंत्रालय सिंपल रख दिया गया है इसका नाम बदल करके, तो यहाँ बी इसका राइट आंसर बनेगा ministry of education. Next question देखेंगे। अगला प्रश्न है, as per the policy public investment in education will be increased from the current 4.32। अब देखो यहाँ आपको ये बताना है कि जो ये एनईपी नीति आई है 1920 वाली, इसमें ना जीडीपी को कहा गया है कि पहले क्या होता था ना कि 1986 की बात अगर मैं बोलूं, 1986 की जो नीति थी एनईपी वाली, उसमें जीडीपी का ओनली 1.8% बोला गया था कि आप शिक्षा पे खर्च करेंगे। लेकिन इस नीति में क्या कहा गया है कि आप पूरे के पूरे जो सकल घरेलू उत्पाद है, जो जीडीपी है, उसका आप कितना परसेंट शिक्षा पे खर्च करेंगे, 6% करेंगे। तो आप ये 6 नंबर जो 6 ये जो है 6% आपको याद रखना है, ये आपका क्वेश्चन बन सकता है कि शिक्षा पे खर्च करने का कितना बोला गया है जीडीपी में, 6% बोला गया है, और करंट में कितना है, करंट में 4.3 है, ठीक है, जो अभी है। चलिए आगे बढ़ेंगे। NEP 2020 के अनुसार व्यावसायिक शिक्षा कहाँ से शुरू होगी? अब देखो वोकेशनल एजुकेशन की बात इस नीति में कही गई है, तो वोकेशनल एजुकेशन जो हमें बोला गया है कि हम बच्चों को प्रोवाइड करेंगे वो कक्षा छठी से शुरू करेंगे, ठीक है। आप क्लास सिक्स्थ से बच्चों को वोकेशनल ट्रेनिंग देना स्टार्ट करेंगे। अभी करंटली जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है वहां पर हम कोई भी वोकेशनल एजुकेशन बच्चों को नहीं दे रहे हैं। आगे चल के हम बच्चों को छठी क्लास से ही क्या देंगे, उनको व्यावसायिक शिक्षा का, उनको हम कोडिंग सिखाएंगे, उनको हम व्यावसायिक शिक्षा प्रदान करेंगे, और साथ के साथ हम वहां पर क्या करेंगे, बच्चों को हम इंटर्नशिप प्रैक्टिस कराएंगे ताकि वो एक एज अ जॉब के लिए बच्चा क्या हो सके, तैयार हो सके, प्रोफेशनली वो तैयार हो सके, ठीक है। तो यहाँ ऑप्शन सी इसका राइट आंसर बनेगा, कक्षा छठी से। आगे बढ़ेंगे, NEP 2020 ने किसकी जगह ली है, यानी कि कौन सी नीति है जिसको एनईपी ने रिप्लेस किया है? तो याद रखिएगा कि अभी तक हमारे देश में तीन शिक्षा नीतियां आई हैं। एक आया था 1968 में, दूसरी आई थी 1986 में, और तीसरी जो आई है ये 2020 में आई है। तो इस नीति ने कौन सी नीति को रिप्लेस किया है? ए वाली नीति, यानी कि 86 की पॉलिसी को इसने रिप्लेस किया है। जो 86 पॉलिसी की कमियां थी उसको इस नीति में इस बार क्या किया गया है, दूर किया गया है। और सबसे बड़ा क्या था कि जो टेन प्लस टू सिस्टम था ना, उसको पूरा बदल के five plus three plus three plus four कर दिया गया है। आगे बढ़ेंगे अब हम।
नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है what will be age of early childhood care and education ECCE in NEP 2020। अब देखो यहाँ एन, जो ECC एज है वो पूछा गया है, 3 से 6 वर्ष का बोला गया है, 2 से 6 बोला गया है, 4 से 7 या 3 से 8 बोला गया है। तो इसका जो सही जवाब बनेगा वो बनेगा 3 से 8 वर्ष, ठीक है। 3 टू 8 इयर्स जो है, जो कि फाउंडेशन है, ठीक है। अगर मैं बोलूँ फाउंडेशन जो है, फाउंडेशन जो स्टेज है वहां पे ECC को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस दी गई है, ठीक है। तो 3 से 8 वर्ष इसका करेक्ट आंसर बनेगा। आगे बढ़ेंगे, Ministry of Education plan for attaining universal foundational literacy and numeracy in all primary schools for all learners by grade 3 by. अब देखो इस क्वेश्चन को आप समझो, इसमें ये कहा गया है ना, इस नीति में ये कहा गया कि हम ना बच्चों को एक लिटरेसी, मतलब हम उसको बेसिक लिटरेसी और न्यूमरेसी कौशल को विकसित करवाएंगे। कितने वर्ष तक करवाएंगे ये पूछा गया है कि हमारा टारगेट क्या रहेगा कि कब तक हमें इसको प्राप्त करना है। तो 2025 तक बोला गया है, ठीक है। जैसे अभी 2020 चल रहा है तो 2025 तक ये कहा गया है कि आप एक बेसिक लिटरेसी और न्यूमरेसी स्किल बच्चों के अंदर डेवलप करवाएंगे, ठीक है। तो यहां पर राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे, आगे है परख का पूर्ण रूप क्या है। अब देखो ये परख क्या है, आपका असेसमेंट का, एक असेसमेंट के लिए ना सेंटर बनाया जाएगा, एक नेशनल सेंटर बनाया जाएगा जो बच्चों को क्या करे, असेस करे, उन उसके लिए एक सेंटर बनाया गया है जिसका नाम रखा गया है परख। अब इस परख की फुल फॉर्म हमें बतानी है। तो पी फॉर होता है परफॉर्मेंस, ठीक है, तो पी फॉर प्रोग्राम नहीं होगा तो प्रोग्राम हम कट कर देंगे, ये वाला नहीं होगा। P for performance, A for जो होता है, अब देखो मैंने क्या बोला, असेसमेंट के लिए हम परख को सेंटर को बनाया जा रहा है, ठीक है। तो ए फॉर क्या होगा, ऑब्वियसली असेसमेंट होगा, तो असेस भी नहीं होगा। अब दो ऑप्शन बचे, परफॉर्मेंस, असेसमेंट, फिर उसके बाद आर फॉर क्या हो जाएगा, रेट नहीं होगा, आर फॉर रिव्यू होगा, क्योंकि आप असेसमेंट कर रहे हो ना, तो हम क्या करते हैं असेसमेंट में रिव्यू करते हैं, तो आप इसे याद रख सकते हो कि परफॉर्मेंस, फिर असेसमेंट एंड देन रिव्यू, फिर एनालिसिस, उसके बाद नॉलेज। तो ये परख की फुल फॉर्म है, तो आप याद रखिएगा, फुल फॉर्म बहुत ज्यादा ctet में पूछ रहा है, तो इसको आप खास तौर पे याद रखना, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, आगे है what is the aim of NEP 2020। अब आपको लक्ष्य बताना है। फर्स्ट है inclusive development of education at school level only, inclusive and equitable education for all levels of school education only, Inclusive and equitable quality education at all levels of school education and higher education, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। सो क्वेश्चन नंबर 14 का जो सही आंसर बनेगा वो ये बनेगा कि आप क्या करेंगे, एक इंक्लूसिव को शामिल करेंगे और इक्विटेबल क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करेंगे। इस नीति में आप अगर ध्यान से अगर आपने इसको पढ़ी होगी इस नीति को, इसमें ना क्या किया गया है कि आपके स्कूल लेवल के ढांचे में पूरा बदलाव कर दिया गया है, यानी कि five plus three plus three plus four ढांचा बनाया गया है और as well as university level पे एमफिल की डिग्री को हटा दी गई है। यूनिवर्सिटी लेवल पे भी ये कहा गया है कि आपका ग्रेजुएशन जो होगा वो 3 या 4 वर्ष का होगा। फर्स्ट ईयर में अगर कोई ग्रेजुएशन, अ, का एग्जाम क्लियर करता है तो उसे सर्टिफिकेट दिया जाएगा, सेकंड ईयर में डिप्लोमा दिया जाएगा, थर्ड ईयर में डिग्री मिलेगी और फोर ईयर में क्या मिल जाएगा, रिसर्च सर्टिफिकेट मिलेगा। तो ये जो चेंज लाया गया है ये higher education as well as school education दोनों ही स्तर पर लाया गया है, इसीलिए ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर बनेगा। ओके, आगे बढ़ेंगे। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने नई शिक्षा नीति की जगह कि-, कितने साल पुरानी शिक्षा नीति को रिप्लेस किया है? यहाँ सिंपल सा क्वेश्चन ये पूछा गया है कि जो मैंने बताया कि 1986 की पॉलिसी को, अ, के, अ, के बाद ये वाली नीति आई है 2020 में, तो इसने 34 साल पुरानी एजुकेशन जो हमारा, अ, एक शिक्षा नीति थी, राष्ट्रीय शिक्षा नीति, उसको इस, इसने क्या किया है, इस नीति ने चेंज किया है, यानी कि 34 वर्ष बाद। ठीक है, और ये भारत की कौन सी नीति है, एनईपी वाली थर्ड नीति है, भारत की तीसरी शिक्षा नीति है स्वतंत्र भारत की, और 21वीं सदी की पहली नीति है। ये कुछ कुछ बातें हैं, 21वीं सदी की पहली है, मतलब ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की पहली नीति है, पूरे भारत में तीसरी नीति है, और इसने 34 साल पुरानी 86 वाली पॉलिसी को रिप्लेस किया है। आगे बढ़ेंगे, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के सिद्धांत क्या है वो आपको बताना है। तो देखो बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, क्या प्रिंसिपल्स है इस वाली पॉलिसी के वो आपको बताना है। जैसे फर्स्ट है फ्लेक्सिबिलिटी कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग, मतलब आप बच्चों के करिकुलम में, एजुकेशन में एक लचीलापन लाएँगे, और वैचारिक समझ यानी कॉन्सेप्चुअल डेवलपमेंट को आप, अ, बहुत फोकस करेंगे। सेकेंड है, अ, आपकी एथिकल वैल्यूज, आपके मॉरल वैल्यूज, फिर आपकी क्रिटिकल थिंकिंग, फिर आपकी कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग। तो यहाँ पर ऑल आर करेक्ट, ठीक है, ऑल आर करेक्ट, सारे ही जो है यहाँ पर हमारे फोकस है। इस नीति का प्रिंसिपल है कि आप फ्लेक्सिबिलिटी लाएँगे, कंसेप्ट को बढ़ाएँगे, अ, लाइफ स्किल को अच्छा करेंगे, बच्चों के अंदर वैल्यूज को इनकलकेट करेंगे, और इसके साथ साथ आप उनकी क्रिटिकल थिंकिंग को भी ज्यादा से ज्यादा बढ़ाएँगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं अब हम।
अगला प्रश्न कहता है कि छात्रों को कोडिंग करने की अनुमति किस कक्षा से करवाई जाएगी। आपसे पूछा गया है कि यहाँ पर बच्चों को आप कोडिंग जो है वो कब से सिखाना स्टार्ट करेंगे। तो मैंने अभी जिक्र किया था कि कक्षा छठी से आप बच्चों को क्या सिखाएंगे, वोकेशनल एजुकेशन देंगे, साथ के साथ आप उनको कंप्यूटर कोडिंग भी सिखाएंगे ताकि वो कंप्यूटर का नॉलेज उनको शुरुआती समय से होने लग जाए। टेक्नोलॉजी को हम ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर रहे हैं, एजुकेशन के अंदर ला रहे हैं इस नीति में। तो यहाँ पे कक्षा छठी से ये प्रावधान किया गया है कि आप बच्चों को कंप्यूटर कोडिंग, उनको वोकेशनल ट्रेनिंग और उसके साथ-साथ हम उनको इंटर्नशिप प्रैक्टिस करवाएंगे, ठीक है। तो कक्षा छठी यहाँ पे आप याद रखिएगा। तो सी इसका राइट आंसर बनेगा। आगे बढ़ेंगे, आगे क्वेश्चन कहता है कि NEP2020 के अनुसार सर्व शिक्षा अभियान को एक नए कार्यक्रम के रूप में शामिल किया जाएगा, उस कार्यक्रम का नाम क्या है? तो देखो आपका जो एसएसए है यानी जो सर्व शिक्षा अभियान है ना, उसको सब, सबस्यूम किया जाएगा एक नए प्रोग्राम में, उस प्रोग्राम का आपको नाम बताना है। सर्व शिक्षा अभियान है, समग्र शिक्षा स्कीम है, समग्र शिक्षा स्कूल है या समग्र स्कूल स्कीम है। तो इसका जो राइट होगा वो होगा ऑप्शन बी, समग्र शिक्षा योजना नीति का नाम है, ठीक है। जो समग्र शिक्षा एसएसए है ना, उसको हम एसएसएस में क्या करेंगे, सबस्यूम करेंगे। मतलब कि सबस्यूम करने का मतलब है कि आप उसको ऐड ऑन करेंगे यानी मिलाएंगे, ठीक है। तो स्कीम का नाम क्या है, समग्र शिक्षा स्कीम, एसएसएस, तीनों एसएसएस, ट्रिपल एस से याद रख लो, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन 19 कहता है which is the first state in India to implement the new education policy 2020? अब आपको बताना है कि कौन सा राज्य है जिसने नई शिक्षा नीति को सबसे पहले अपने राज्य में लागू किया है। तो उस राज्य का नाम याद रखना है, कर्नाटका में इस नीति को सबसे पहले क्या किया गया है, लागू किया गया है। अभी पूरे देश में लागू नहीं हुआ है, लेकिन कर्नाटका ऐसा स्टेट है जहां पर इस नीति को लागू कर दिया गया है। तो ऑप्शन ए कर्नाटक आपको याद रखना है। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन 20 कहता है universalisation of education from pre school to secondary level with 100% gross enrolment ratio, any school education will be done by which year. अब देखो यहाँ पे ना आपको दो बात याद रखनी है कि आपका जो चेंज लाया गया है ना five plus three plus three plus four में, ये आपका प्री स्कूल से लेके यानी फाउंडेशन से लेके सेकेंडरी लेवल तक लिया गया है। ये जो 4 ईयर आप देख रहे हो ये कौन सा लेवल है हमारा, सेकेंडरी लेवल है।
तो यहाँ ये कहा गया है कि जो आपका शिक्षा का सार्वभौमिकरण है, ठीक है, यूनिवर्सलाइजेशन कहा गया है कि आप बच्चों को ड्रॉप आउट से रोकने के लिए पूरे देश में एक यूनिवर्सलाइजेशन करेंगे, शिक्षा का आप सार्वभौमिकरण करेंगे, जिसे जीईआर कहा गया है, यानी 100% ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो को लाएंगे। तो ये किस साल तक आप इसको अचीव करेंगे, ये प्रश्न पूछा गया है। तो यहाँ राइट आंसर इसका होगा ऑप्शन नंबर सी, 2030 तक, यानी कि उद्देश्य है कि 2030 तक आप 100% क्या करेंगे, जीईआर, यानी आप ओवरऑल ग्रॉस एनरोलमेंट लाएंगे, मतलब हर बच्चे को आप उसको स्कूल तक आप पहुंचाएंगे, ठीक है, ये कहने का मतलब है। तो 2030 इसका सही जवाब बनेगा, ऑप्शन नंबर फाइनली सी होगा इसका करेक्ट। याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ेंगे, छात्रों के आंकलन के लिए राष्ट्रीय मूल्यांकन केंद्र बनाया गया है, तो इस केंद्र का क्या नाम है? हमने डिस्कस अभी किया है कि एक ऐसा इस नीति में कहा गया कि आप एक नेशनल असेसमेंट सेंटर बनाएंगे, तो इस सेंटर का क्या नाम है? हमने डिस्कस किया, क्या नाम है इसका? परख, ठीक है, ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। क्या था इसका फुल फॉर्म? परफॉर्मेंस, उसके बाद A for analysis, R for क्या था आपका, आर फॉर हम, हमारा था रिव्यू, उसके बाद ए फॉर क्या था, था, उसके बाद के फॉर नॉलेज था, ठीक है। तो यहाँ पे एच नहीं आएगा, ओके, एच नहीं है, परख only P A R A K है, ठीक है, परफॉर्मेंस, फिर उसके बाद असेसमेंट, फिर उसके बाद रिव्यू, एनालिसिस एंड नॉलेज, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो ए इसका फाइनली राइट होगा। बढ़ेंगे आगे, अब हम क्वेश्चन नंबर 22 देखेंगे। अब हम What is the age of education fixed under the new education policy five plus three plus three plus four program? देखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। यहाँ पे आपसे क्या पूछा गया है कि ये जो नई पॉलिसी, इस पॉलिसी में जो चेंज लाया गया है स्ट्रक्चर में एजुकेशन के, यहाँ पर टोटल एज कितने साल से कितने साल तक बोला गया है, ठीक है, यानी कि ये जो पूरा का पूरा five plus three plus three plus four इसमें कितने साल टोटल होंगे, तो ये होगा बिटवीन थ्री टू एटीन ईयर्स, ठीक है, तीन से अठारह वर्ष को यहाँ शामिल किया गया है। ऑप्शन बीस का राइट आंसर बनेगा। पूरे साल जो होंगे बच्चे के पूरे एजुकेशन में वो तीन साल से अट्ठारह साल तक के बच्चों को यहाँ शामिल किया गया है इस प्रोग्राम में, ठीक है, जहां जो एजुकेशन लेंगे, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार स्कूली शिक्षा पाठ्यक्रम को निम्नलिखित शैक्षणिक चरणों में विभाजित किया गया है, वो चरण क्या है? अब देखो इसको आपको कोड को ध्यान से समझना है। इसमें यह कहा गया है कि आप इसको कैसे लगाएंगे ऑर्डर में, और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, कौन कौन सा स्टेज है। तो सबसे पहला स्टेज क्या था आपका, क्या है, five plus three plus three plus four है, ठीक है। तो पाँच वाला क्या है आपका फाउंडेशन स्टेज होता है। क्या होता है पाँच वाला? फाउंडेशन। तो डी पहले आएगा, तो देख लो कहाँ पर डी है। यहाँ पर डी डी सिर्फ एक ही ऑप्शन में है जो कि ऑप्शन बी है, तो इसका ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। ठीक है, अब देखो आपको क्या समझना है ना, इसका स्टेज समझना है। सबसे पहले आता है फाउंडेशन स्टेज, उसके बाद फाउंडेशन के बाद जो ये थ्री आपको दिख रहा है ये आपका प्रिपरेटरी हो जाएगा, उसके बाद मिडिल और उसके बाद आपका सेकेंडरी होगा। यहाँ पे एलिमेंट्री नहीं है, ठीक है, एलिमेंट्री को छोड़ के बाकी सारे हमारे क्या हैं, इसके स्टेजेस हैं। ठीक है, आइए देखते हैं स्ट्रक्चर से इसको समझने की कोशिश करते हैं चारों स्टेजेस को, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, देखो जो सिस्टम में चेंज लाया गया है वो five plus three plus three plus four का लाया गया है। ठीक है, अब देखो सबसे पहले जो फाउंडेशन स्टेज आप देख रहे हो ये सबसे नीचे ब्लू में, यहाँ पे इसको हमने तीन और दो साल में डिवाइड किया है। ठीक है, यानी कि ये कवर करेगा तीन से आठ वर्ष पूरा, तीन से आठ साल यहाँ पे हो गया, आठ से ग्यारह आपका ये वाला हो गया जिसको हम हम कहते हैं प्रिपरेटरी स्टेज। पहले आएगा फाउंडेशनल, उसके बाद प्रिपरेटरी, उसके बाद जो तीन साल आगे के होंगे छह से आठ क्लास, वो आपका मिडिल स्टेज होगा, और लास्ट में सेकेंडरी स्टेज होगा जहां पे आपके चार साल होंगे। तो ये चार स्टेज हैं। फर्स्ट वन इज फाउंडेशन, उसके बाद प्रिपरेटरी, उसके बाद middle and four one is secondary. So guys अगर आप इसको थोड़ा देख लोगे ना एक दो बार तो आपको ये बहुत आसानी से याद हो जाएगा। ठीक है, कोई टफ नहीं है, बहुत इजी है अगर आप इसको समझो, और मैंने इसकी वीडियो बनाई है तो आप जरूर देखना, आपको समझ आ जाएगा। आगे बढ़ेंगे, अब हम क्वेश्चन 24 देखते हैं। NEP 2020 में मूलभूत स्तंभों के बीच संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। अब आपको बताना है कि ये जो NEP 2020 नीति है इसने कौन-कौन से फाउंडेशन जो पिलर्स हैं उस पर ध्यान दिया है। ठीक है, पहला है एक्सेसिबिलिटी, सेकंड है affordability, third one is accountability, four one is quality, फिर इक्विटी एंड एसेस। तो इसमें से किस पर बल दिया है, करेक्ट आपको कोड में बताना है आंसर। तो देखो जो ये नीति है ये एक्सेसिबिलिटी भी बोलती है। एक्सेसिबिलिटी का मतलब है कि पहुंच होनी चाहिए हर बच्चे तक, हर बच्चे तक पहुंच होनी चाहिए, संसाधन होने चाहिए, एक्सेसिबिलिटी कहा गया। अफोर्डेबिलिटी मतलब कि आपकी सामर्थ्यता होनी चाहिए। अकाउंटेबिलिटी का मतलब कि हर राज्य अपना अपना जो स्कूल है या जो एक स्कूल सिस्टम है या जो टीचर्स हैं वो अपना अपनी जवाबदेही को दिखाएंगे। अकाउंटेबिलिटी भी बोला गया है। क्वालिटी को बोला गया है कि गुणवत्ता को बढ़ाएंगे। इक्विटी यानी एक समानता लाएंगे, ठीक है, हम एजुकेशन में। और एसेस का मतलब है कि एक तरह से उन पहुंच बढ़ाना यानी यूनिवर्सलाइजेशन करना एजुकेशन का। तो इन सभी की बात की गई है, ठीक है, तो डी इसका राइट हो जाएगा। ये सारे वर्ड्स आप याद रखना, सभी की बात एनईपी में कही गई है। आगे बढ़ेंगे, लास्ट क्वेश्चन हम आज का देखेंगे। लास्ट क्वेश्चन है एनईपी रिप्लेस द। अब देखो ये क्वेश्चन आई थिंक हम इस तरह का कर चुके हैं कि एनईपी ने किसको रिप्लेस किया है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा कि जो 86 वाली पॉलिसी थी उसको इसने रिप्लेस किया है, जो कि 34 वर्षीय पुरानी थी। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
ओके गाइस, तो यहाँ पर हमारे क्वेश्चंस अब कंप्लीट होते हैं। आई होप आपको आज का सेशन अच्छा लगा होगा। सेशन अच्छा लगे तो इस सेशन को आप लाइक ज़्यादा से ज़्यादा करिए। आप जितना लाइक करोगे उतनी वीडियो की पहुंच होती है लोगों तक, आपके द्वारा ही वीडियो पहुंचेगी। जब तक आप लाइक नहीं करेंगे, शेयर नहीं करेंगे, तो please do like, share and subscribe to my channel for more videos. मैं इसी तरह की वीडियोस और लाती रहूंगी। And in case if you have any doubt regarding any question, so you can ask me in the comment section. और इसके अलावा आप telegram group से जुड़ सकते हैं, आप मुझे INSTAGRAM पे फॉलो कर सकते हैं, सो प्लीज़ ज्वाइन करो वहाँ पे भी, ठीक है। तो मिलते हैं फिर अगले सेशन में बहुत जल्दी नई वीडियो के साथ। ओके, थैंक यू।